पहली बार 2016 में upsc दिया, मेरा प्री हुआ फर्स्ट अटेम्प्ट में। फर्स्ट अटेम्प्ट में मैंने ज्योग्राफी से मेंस दिया, फिर मेरा इंटर कॉल नहीं हुआ उसमें।
जी।
फिर मेरे 17 में वापस मेरा प्री हुआ, फिर मैंने मेंस दिया, फिर मेरा इंटर कॉल नहीं हुआ।
ओ।
18 में मेरा प्री नहीं हुआ, तो फिर एक बार लग रहा था कि क्या होगा जीवन में। फिर मैंने उसी वक्त RAS दिया था, ये मेरा सेकंड अटेम्प्ट RAS में, तो RAS मैंने प्री दिया, उसमें मेंस दिया और मेरे 342 नंबर थे, मतलब कि इंटर कॉल, कॉल से 2 नंबर मेरे कम थे।
ओ।
तो उस दौर में शायद वो सबसे एक, मैं कहूँगा कि बहुत ज़िंदगी को लेकर बहुत क्रिटिकल दौर था, जब एक बार लगा कि पता नहीं कुछ नहीं होगा जीवन में।
ओ।
विवेकानंद हॉस्टल में बहुत ही पढ़ सकते हैं <laughs> तो रूम में पढ़ने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता।
हम्म। <laughs> आपने देखा भूत?
तो नहीं, भूत इंसान भूत होते हैं ना वहाँ। <laughs> कभी आप जाइए तो क्या पढ़ लूँ मैं, उस राइटर की बुक भी पढ़ लूँ।
अच्छा।
जैसे मैं आपको कह रहा हूँ राजस्थान अध्ययन है, बुक्स हैं नाइन्थ टेंथ इलेवंथ मैं मोर देन इनफ है, बच्चे उसको भी नहीं पढ़ पाते।
हम्म, बिल्कुल। जी।
कोचिंग मैं कहूँगा कि मेरे बड़े भैया और हमारे मेरे दोस्त हैं विजय थालोड़, वही थे, उन्होंने ही मुझे इस पूरे प्रक्रिया में हर एक इंसान, जहाँ तक मैंने सीखा है कि आप एक सफल आदमी से ज़्यादा एक असफल आदमी की कमियों से बहुत ज़्यादा सीख सकते हो।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल।
आप उन कमियों से बच सकते हो, उन गलतियों से बच सकते हो जो आपके करियर को बहुत तह तक खत्म कर सकता है।
बिल्कुल।
क्या कि उसको 100 वर्ड में आपको लिमिट करना है, उससे ऊपर लिखना ही नहीं है, उतना ही याद करना है, उतना ही लिखना है।
बिल्कुल।
तो हर एक पेपर, फोर्थ पेपर को छोड़कर, लैंग्वेज के पेपर को छोड़कर, हिंदी और अंग्रेजी को छोड़कर, फर्स्ट पेपर, सेकंड पेपर और थर्ड पेपर, तीनों जीएस के पेपर में हर एक सब्जेक्ट को लेकर यही रणनीति। देखो, सबसे बड़ी मैं मानता हूँ जो गलती एक एस्पिरेंट करता है जब आता है, तो वो कहीं ना कहीं एक बहक सा जाता है कि मैं ये भी पढ़ लूँ, मैं ये भी कर लूँ, मैं वो भी कर लूँ। को जो सबसे पहला काम करना है, ये करना है कि आप सिलेबस को उठाइए। आप सिलेबस में देखिए कि सिलेबस में 5 पॉइंट है। मानो कि आप मॉडर्न हिस्ट्री की बात कर रहे हो कि मॉडर्न हिस्ट्री में ये 10 पॉइंट्स पे मॉडर्न हिस्ट्री का सब सिलेबस कंप्लीट है।
जी। जी।
आप
नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप सब लोग बढ़िया होगा। STUDENT'S VIEW की टीम पिछले एक दिन से लगातार आज RAS toppers के साथ इंटरव्यू करने की कोशिश कर रही है। इसी सिलसिले में आज हमारे साथ सर है, इनकी तीन सौ बावन Rank के साथ अंतिम रूप से चयन हुआ है। तो इस वीडियो में सर की ओवरऑल जर्नी, अ, पिछले इन्होंने कई टाइम से जो, अ, RAS की तैयारी कर रहे थे, इस वीडियो में हम कवर करने की कोशिश करेंगे। अ, सर, सबसे पहले आपका नाम और एजुकेशनल बैकग्राउंड के बारे में बताइए।
जी, मेरा नाम जितेंद्र सैनी है और मैंने प्रारंभिक शिक्षा यहीं सीकर से की है।
जी।
उसके बाद में मैंने कॉलेज की ग्रेजुएशन राजस्थान कॉलेज जयपुर से, उसके बाद में मैंने पीजी किया ज्योग्राफी से Delhi school of economics DU से।
जी। जी।
और उसके बाद में मैं पीएचडी परस्यू कर रहा हूँ।
ओके सर, ओवरऑल जब बात करते हैं, कल आपका रिजल्ट में आप फाइनल रोल नंबर आपने देखा पीडीएफ के अंदर, तो उस टाइम कैसा फैमिली में कैसा माहौल था और कैसा लगा?
तो देखिए, वो तो एक अद्भुत खुशी होती है, एक ऐसी खुशी होती है जैसे कि हम अपने आप को अलग तरीके से महसूस कर रहे होते हैं।
जी। हम्म।
और एक लंबे संघर्ष, एक लंबा जब संघर्ष होता है, उसके बाद में कुछ मिलता है तो उसका आनंद कुछ अलग होता है।
हम्म। बिल्कुल।
तो ऐसा ही शायद मैंने कुछ फील किया परिवार के साथ, काफ़ी इंजॉय किया उस मोमेंट को, जब पहली बार देखा कि हाँ मैं भी इस लिस्ट में आ गया हूँ।
जी। जी।
जब हम देखते थे लिस्ट को कई बार कि इस लिस्ट में हम कब आएंगे, तो काफ़ी खुशी हुई।
जी। हम्म।
और खुशी का पैमाना ये था कि मुझे रात भर नींद नहीं आई, मैं रात भर सो ही नहीं पाया।
जी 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 सर, रात भर सो ही नहीं पाए और आज पूरी रात अपने आपके साथ डीजे में डांस किया, तो ये भी एक अच्छा पल था। लेकिन सर बात करते हैं इस जब पीडीएफ में नाम देखा और इसके पीछे का कितना संघर्ष है वो सभी स्टूडेंट्स जानना चाहते हैं।
देखिए सर, मैंने पहली बार 2016 में upsc दिया, मेरा प्री हुआ फर्स्ट अटेम्प्ट में। फर्स्ट अटेम्प्ट में मैंने ज्योग्राफी से मेंस दिया, फिर मेरा इंटरकॉल नहीं हुआ उसमें।
जी।
फिर मेरे 17 में वापस मेरा प्री हुआ, फिर मैंने मेंस दिया, फिर मेरा इंटरकॉल नहीं हुआ।
ओ।
18 में मेरा प्री नहीं हुआ, तो फिर एक बार लग रहा था कि क्या होगा जीवन में। फिर मैंने उसी वक्त RAS दिया था, ये मेरा सेकंड अटेम्प्ट RAS में, तो RAS मैंने प्री दिया, उसमें मेंस दिया और मेरे 342 नंबर थे, मतलब कि इंटर कॉल कॉल से दो नंबर मेरे कम थे।
ओ।
तो उस दौर में शायद वो सबसे एक, मैं कहूँगा कि बहुत ज़िंदगी को लेकर बहुत क्रिटिकल दौर था, जब एक बार लगा कि पता नहीं कुछ नहीं होगा जीवन में।
ओ।
लेकिन मेरे जो प्रेरणा स्रोत हैं वो मेरे भाई साहब, बड़े भाई साहब, तो उन्होंने एक रास्ते को मेरे को हमेशा रास्ता दिखाया कि इस पे चलते रहो, चलते रहो। फिर इसी दौरान मैंने सोचा कि कोई ना, पहले सबसे पहले जॉब पकड़ते हैं कोई ना कोई, तो असिस्टेंट प्रोफेसर की जॉब आई थी, तो मैं उसी की तैयारी कर रहा था और उसी दौरान डीएसएसबी की पोस्ट आई थी, डीपीजीटी ज्योग्राफी की, तो मेरा उसमें चयन हो गया और मैंने उसमें ज्वाइन कर लिया।
जी।
और उसके बाद में RAS ये प्री हुआ, मेंस हुआ और अभी इंटरव्यू के आपके साथ बैठा हूँ।
ओके सर, इतनी संघर्षपूर्ण जिंदगी सुन के कई बार मतलब लास्ट स्टेज तक पहुंच के फाइनल सिलेक्शन नहीं हुआ, ये एक अच्छी मतलब बहुत बुरी बात थी, लेकिन आखिरकार आज पीडीएफ में आपका रोल नंबर दिखा और आखिरकार सिलेक्शन होकर आप बहुत सारे स्टूडेंट्स के प्रेरणा स्रोत बन रहे हैं, वो एक अच्छा पल है आपके लिए। लेकिन सर बात करते हैं इस जब आपने इस RAS की तैयारी को जब स्टार्टिंग किया उस समय बहुत मतलब परेशानी आई होगी। 2016 में जब आपने upsc के मेंस भी लिखे, 16-17 में लिखे, 18 में लिखे, 18 में प्रीलिम्स नहीं हुआ और आज आपने आखिरकार सिलेक्शन लिया है, तो स्टार्टिंग में क्या क्या दिक्कत आई?
देखिए, स्टार्टिंग में मेरे हिसाब से जो मेरे साथ दिक्कत आई, शायद वही हर एक लगभग मध्यम वर्ग और एक ग्रामीण स्टूडेंट के साथ आती है।
बिल्कुल।
देखिए, हमें कुछ पता होता नहीं है, हमें ये पता होता है कि सपना लेके चलते हैं कि भाई इसमें करना है, करना है, करना है, करना है।
जी।
तो जब फर्स्ट अटेम्प्ट में गया तो मैं लग रहा था कि प्री होना चाहिए, तो मैंने प्री के लिए इतना पढ़ा कि मेरे upsc कट ऑफ से तीस नंबर एक्स्ट्रा थे।
जी। ओ।
लेकिन मैंने उससे पहले, प्री से पहले मेंस का कोई उतना तैयारी की नहीं थी।
जी।
जब मेंस हुआ तो भी आंसर राइटिंग नहीं की, आंसर राइटिंग करना ही छोड़ दिया।
जी। जी।
पता नहीं था कि आंसर राइटिंग इतनी करनी चाहिए, तो उसी में लग्न थे।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो ऐसी ही गलतियाँ प्रारंभिक दौर में बहुत ज़्यादा हुई।
जी।
एक बड़ा कारण ये था कि देखिए हमारे परिवार में मैं और मेरे भाई, हमारे पूरे खानदान में पहले ग्रेजुएट थे, हम पोस्ट ग्रेजुएट थे, तो इस वजह से कोई एक वो व्यक्ति नहीं था हमारे सामने जो हमें तुरंत गाइड कर सके कि आपको इन गलतियों से बचना है।
बिल्कुल।
तो मुझे लगता है आज तो मीडिया का दौर है, सोशल मीडिया का दौर है, आपके पास काफ़ी सोर्स हैं, काफ़ी गहन सोर्स हैं, और मुझे लगता है कि एक इंसान, जहाँ तक मैंने सीखा है कि आप एक सफल आदमी से ज़्यादा एक असफल आदमी की कमियों से बहुत ज़्यादा सीख सकते हो।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
आप उन कमियों से बच सकते हो, उन गलतियों से बच सकते हो जो आपके करियर को बहुत तह तक खत्म कर सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो यही है मेरा भी सुझाव, और जो भी तैयारी कर रहे हैं उनको भी, कि आप उन गलतियों से बचने के लिए आप उन लोगों से मिलो, आप उन लोगों को देखो कि उनका सिलेक्शन क्यों नहीं हुआ, कौन कौन सी गलतियां हुई।
जी। जी।
जैसे हम क्या करते हैं, एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट पे फोकस कर लेंगे, या एक जैसे आरपीएस में प्री होगा, मेंस होगा और इंटरव्यू होगा, तो या हम प्री में ही मग्न हो गए, हमने मेंस का देखा ही नहीं।
बिल्कुल। हम्म।
तो मुझे लगा सब चीज़ों को पैरेलल देखें, एक संतुलन, एक बैलेंस होना चाहिए आपके।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैंने सीखी इस मेरे दौर में वो यही है। और एक सब लोग कहते हैं कि आप पेशेंस रखिए, लगातार अपने धैर्य को बनाए रखिए और बस लगे रहिए।
ओके। सर, इस एग्ज़ाम के लिए अगर नॉर्मल अपन बुक लिस्ट या स्ट्रेटजी की बात करें सर, वो आपने एक कैसे एक सटीक रणनीति बनाई जो आखिरकार कहीं ना कहीं जो टाइम लगा लेकिन आखिरकार आपको एक सफलता लेके आई?
देखिए, मेरी इस बार मेंस में सटीक रणनीति यही थी कि मैं प्रयास करूं कि मैं टू द पॉइंट, जैसे आपने हमें हिस्ट्री का हमने मेंस का सिलेबस उठाया, प्री में इतनी दिक्कत नहीं है मुझे, क्योंकि प्री आज तक केवल एक बार यूपीएससी का नहीं हुआ, बाकी हमेशा मैं ऑब्जेक्टिव में मैंने क्लियर किया है।
जी।
तो मुझे समस्या थी मेंस में, यूपीएससी में भी मेंस में मेरे ज्योग्राफी में कम नंबर आए, फिर मैंने सब्जेक्ट भी चेंज किया, मैंने एक्चुअली तीन बार ज्योग्राफी से लिखा, फिर मैंने हिंदी लिटरेचर लिया, तो वहां भी मुझे दिक्कत आई।
जी।
इक्कीस में मैंने जब लास्ट टाइम यूपीएससी का मेंस दिया था तो मैंने हिंदी साहित्य से दिया था। तो फिर मुझे उस पॉइंट पर मुझे ये समझ में आ गया कि मेरी मेंस में बहुत गंभीर समस्याएं हैं। तो एक बड़ा फायदा ये भी रहा कि उस वक्त मैं दिल्ली में छोड़ के मेरे भाई साहब के पास चला गया कॉलेज में, तो उनका भी मार्गदर्शन मिला बहुत अच्छा। और एक मेरे मित्र हैं, परम मित्र, हम मैं कहूँगा कि बचपन के दोस्त हैं, विजय थालोड़, तो हम तीनों ने ही बैठ के मेरे बड़े भाई साहब के निर्देशन में हमने क्या किया कि जैसे आपके पास एक पॉइंट है कि भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में महिलाओं का योगदान, तो हमें ये पता है कि 10 क्वेश्चन का मैक्सिमम क्वेश्चन आ सकता है।
जी।
तो हमने ये प्रयास किया कि उस क्वेश्चन को, चाहे वो 20 नंबर में आए या पचास, सॉरी 20 वर्ड्स में आए, 50 वर्ड्स में आए या 100 वर्ड्स में आए, इससे ज़्यादा लिमिट नहीं होगी।
बिल्कुल।
तो हमने प्रयास किया कि उसको 100 वर्ड में आपको लिमिट करना है, उससे ऊपर लिखना ही नहीं है, उतना ही याद करना है, उतना ही लिखना है।
बिल्कुल। जी।
तो हर एक पेपर, फोर्थ पेपर को छोड़कर, लैंग्वेज के पेपर को छोड़कर, हिंदी और अंग्रेजी को छोड़कर, फर्स्ट पेपर, सेकंड पेपर और थर्ड पेपर, तीनों जीएस के पेपर में हर एक सब्जेक्ट को लेकर यही रणनीति रही कि आप टॉपिक को उठाओ, उसके जो मैक्सिमम दायरा है सौ वर्ड्स का, उसको आप तैयार करो, टू द पॉइंट लिखो।
जी जी। आ, सर जैसे आपने इससे पहले बताया कि आ, मतलब फर्स्ट अटेम्प्ट में पास करने वाले लोग जो इतना एक्सपीरियंस नहीं होता, और मैंने भी कहीं ना कहीं सुना है कि पहले अटेम्प्ट में पास करने वाले के पास बहुत ज़्यादा ईगो होता है और लास्ट अटेम्प्ट तक जाने वाले एस्पिरेंट के पास एक बहुत अनुभव होता है। तो मैं चाहता हूं कि आपके अनुभव के जरिए इस प्रिपरेशन के दौरान कौन कौन सी गलतियां रही जो तमाम एस्पिरेंट्स नहीं दोहराएंगे, शायद कहीं ना कहीं उनको बहुत हेल्प मिलेगी।
देखो, सबसे बड़ी मैं मानता हूँ जो गलती एक एस्पिरेंट करता है जब आता है तो वो कहीं ना कहीं एक बहक सा जाता है कि मैं ये भी पढ़ लूँ, मैं ये भी कर लूँ, मैं वो भी कर लूँ। तो आप शांत होके देखिए, आरपीएससी ने एक सिलेबस बनाया है, आपको पता है आरपीएससी का ये सिलेबस है, इस सिलेबस में ही सब कुछ आना है, इस सिलेबस से कुछ बाहर नहीं आना है।
जी।
आपको जो सबसे पहला काम करना है ये करना है कि आप सिलेबस को उठाइए, आप सिलेबस में देखिए कि सिलेबस में पांच पॉइंट है। मानो कि आप मॉडर्न हिस्ट्री की बात कर रहे हो कि मॉडर्न हिस्ट्री में ये दस पॉइंट्स पे मॉडर्न हिस्ट्री का सब सिलेबस कंप्लीट है।
जी। जी।
आपको पहला काम करना है उन दस पॉइंट को लिखिए। आपको जो सेकंड काम करना है, जो सबसे इंपॉर्टेंट है मुझे लगता है, वो ये करना है कि आप आरपीएससी के ज्यादा नहीं लास्ट के पांच साल के प्रश्न उठाइए, उन क्वेश्चंस को उठा के उन सब को लिखिए कि इस दस क्वेश्चन, इस दस पॉइंट में से जो हिस्ट्री का है उसमें से किस लेंथ में, किस डेप्थ में और किस वेरिएशन में क्वेश्चन आ रहे हैं।
जी। जी। जी।
तो कहीं ना कहीं आपकी जो पढ़ाई की शुरुआत है वहीं से आपको आइडिया होगा कि क्वेश्चन किस दिशा से आ सकता है, किस गहराई से आ सकता है, मुझे कितना डेप्थ पढ़ना है इस सब्जेक्ट को, क्योंकि आरपीएससी कुछ सब्जेक्ट में बहुत डेप्थ तक जाती है, कुछ में नहीं जाती है।
जी।
तो मुझे लगता है कि आप टू द पॉइंट रहिए, सिलेबस उठाइए, उसके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन क्या निकालिए और उसके बाद में प्री के लिए आप तैयारी कीजिए। उसके साथ साथ में जो मैंने पहले भी कहा है आपको कि आप हर एक टॉपिक के दस सौ वर्ड तक आप लिमिट रख के पॉइंट बनाइए।
ओके। एग्जाम से बहुत सारे स्टूडेंट जो ट्वेल्थ के बाद ही इस एग्जाम में प्रिपरेशन स्टार्ट कर देते हैं, तो आपको क्या लगता है कि कॉलेज की पढ़ाई बहुत ज़रूरी है, उसमें एक्सपोजर ज़रूरी है, या फिर डायरेक्ट ट्वेल्थ से ही आ, आ, मतलब अपनी RAS की तैयारी को शुरू करें?
देखिए, मैं तो कहूँगा ये भ्रम है एक कि ट्वेल्थ के बाद तैयारी की है, इससे बड़ा भ्रम मुझे नहीं लगता कोई भ्रम होगा। ये बच्चा ट्वेल्थ से तैयारी करेगा, किताबें पढ़ेगा तो फिर करेगा क्या जीवन में?
जी। जी।
किताबें मत पढ़ो, इंसान भी पढ़ो।
जी।
आप बच्चे को कॉलेज जाने दीजिए, थोड़ा उसको खुल के जीने दीजिए। हाँ, ये नहीं है कि वो एक आउट ऑफ द लेंथ ला जाए बच्चा, उस पर ठीक है वो बच्चा फोकस करेगा। मुझे लगता है जब तक बच्चा अपनी गलतियों से नहीं सीखेगा, हर कब जब तक अपना जीवन नहीं जिएगा, कल को वो बन भी जाएगा, करेगा क्या भाई?
जी जी। हम्म, सही बात है।
जीवन में कुछ जीने के लिए कुछ हिस्सा तो होना चाहिए अपना।
जी।
तो मुझे लगता है कि आप तैयारी करिए, कोई दिक्कत नहीं है, आप हल्की हल्की तैयारी जारी रखिए, लेकिन ये नहीं है कि आप जैसे ट्वेल्थ पास किया और आपने ट्वेल्थ जाके कोचिंग ज्वाइन कर ली तो फिर करोगे क्या आप?
जी। बिल्कुल।
तो मुझे लगता है कि आप तैयारी कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। First year, second year, final year आप इंजॉय कीजिए कॉलेज को, उस कॉलेज को वक्त दीजिए। और आप, मैं कह रहा हूँ जैसे आप राजस्थान का कोई बच्चा है, राजस्थान यूनिवर्सिटी बड़ी, सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी है, आप उसका सिलेबस उठाइए, यदि आपके कोई भी बीए कर रहा है, प्रोग्राम कर रहा है, पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, यदि आपने ये सिलेबस तैयार कर लिया तो कुछ बचेगा ही नहीं इसके बाद।
बिल्कुल। बिल्कुल। जी।
तो कॉलेज को पढ़िए, उसको एंजॉय कीजिए, उस लाइफ को जिए, और फिर काफ़ी समय है जीवन में इस चीज़ के लिए। तो मुझे लगता है कि कॉलेज के बाद में ही ठीक रहता है, कॉलेज के साथ साथ पढ़ते रहिए, फोकस्ड रहिए, लेकिन ये नहीं है कि डेडिकेशन बेस मुझे सिविल में ट्वेल्थ के बाद जाना है, मैं सहमत नहीं हूँ उस चीज़ से।
ओके सर, इसके अलावा एक दो और स्टूडेंट्स सोचते हैं कि जयपुर या दिल्ली जैसे बड़े शहर में जाना चाहिए upsc या आरपीएससी के एग्जाम को करने के लिए, क्योंकि गांव में वैसी पढ़ाई नहीं है, वैसा माहौल नहीं है और वैसे ग्रुप स्टडी जैसा सर्कल नहीं है, तो इसके लिए आपको क्या, आप क्या सोचते हो इसके बारे में?
देखिए, इसमें मेरी व्यक्तिगत राय है कि ये दो चीज़ें अलग अलग हैं। देखो, कुछ लोग अलग होते हैं, कुछ में ऐसा वेरिएशन होता है कुछ लोगों में कि वो इतना, मैं कहूँगा इतना संतुलित होते हैं अपने जीवन को लेकर कि वो एक फिक्स्ड बैलेंस बना लेंगे दिन में मुझे क्या करना है क्या नहीं करना है, उसके लिए वो कहीं भी तैयारी कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं है।
बिल्कुल। हम्म।
आप उठो, आप वही सिलेबस पढ़िए, आपके लिए हजारों चीज़ें अवेलेबल है, हर एक दिन का current affair to the point available है, हर एक बुक्स अवेलेबल है, हर एक कोचिंग का नोट्स अवेलेबल है, हर एक कोचिंग का क्वेश्चन पेपर अवेलेबल है। लेकिन मुझे लगता है अधिकतर लोग कुछ न कुछ बहाव के साथ बहते रहते हैं।
बिल्कुल।
तो उस बहाव में बहने को रोकने के लिए और एक फिक्स करिकुलम के लिए मुझे लग रहा है कि आप एक, जरूरी नहीं है कि आप दिल्ली जाओ, जयपुर जाओ, कोई भी एक ऐसी जगह आपके आसपास की जगह जहाँ स्टूडेंट्स रहते हो, तो मुझे लगता है कि वहाँ एक आपका फिक्स जो रूटीन होता है वो काफ़ी अच्छा बिल्टअप होता है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
आप लंबे टाइम तक ना रहो, लेकिन एक लंबे छोटे टाइम तक भी आप रहो उस रूटीन में, तो एक रूटीन डेवलप होने में बड़ी सहायता मिलती है।
ओके सर, इसके अलावा अगर बात करें, आपने पढ़ाई के टाइम लाइब्रेरी ज्वाइन की थी या फिर सेल्फ के लिए आपने सिर्फ घर पे ही मतलब पढ़ाई की थी या लाइब्रेरी कैसे करते थे?
देखिए, मैं इस बारे में कहूँगा कि मैं राजस्थान कॉलेज में था और वहाँ एक हॉस्टल है, उसका नाम है विवेकानंद।
जी।
तो उस विवेकानंद हॉस्टल में बहुत ही पढ़ सकते हैं।
हम्म।
<laughs> तो रूम में पढ़ने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता।
जी। <laughs> आपने देखा भूत?
तो नहीं, भूत इंसान भूत होते हैं ना वहाँ। <laughs> कभी आप जाइए तो क्या है कि वहाँ हॉस्टलों में भूत ही पढ़ सकते हैं, मैं सच कह रहा हूँ।
अच्छा। हाँ,
आप कभी आपको जाओगे पता लगेगा तो पता लगेगा कि विवेकानंद हॉस्टल क्या है। तो वहाँ से मेरी हॉबी बाई फोर्स डेवलप हुई कि मैं सेंट्रल लाइब्रेरी जाऊँ और वहाँ थोड़ा टाइम पास भी हो जाए और मैं पढ़ भी लूँ बुक्स के साथ।
जी। बिल्कुल।
तो मेरी ये इंडिविजुअली डिपेंड करता है, बाकी मैंने अधिकतम मेरी जो स्टडी है वो मैंने लाइब्रेरी में पढ़ाई पढ़ाई की है।
ओके सर, RAS के सिलेबस को बात करें कि अगर आपने सिलेबस अगर समझना चाहे तो सिलेबस को अगर स्टार्टिंग से कैसे समझे, मतलब आप क्या स्पेशली कहना चाहोगे?
देखिए, सिलेबस को स्टार्टिंग से समझने के लिए मैं आपको ये भी बात पहले भी बता चुका हूँ, रिपीट कर रहा हूँ शायद, कि आप पॉइंट बनाइए, आप सिलेबस को उठाइए, वही बात है फिक्स।
हम्म।
और आप ज़्यादा उसमें ये नहीं है कि मुझे ये पढ़ भी पढ़ लूँ, मैं इस राइटर की बुक भी पढ़ लूँ, मैं उस राइटर की बुक भी पढ़ लूँ।
हम्म।
जैसे मैं आपको कह रहा हूँ राजस्थान अध्ययन है, बुक्स हैं नाइन्थ टेंथ इलेवंथ मैं मोर देन इनफ है, बच्चे उसको भी नहीं पढ़ पाते।
हम्म, बिल्कुल। जी।
और मुझे नहीं लगता कि बहुत rare rarest of rare question होंगे जो उनसे बाहर जाते हैं। लगभग 90 परसेंट नाइन्टी फाइव परसेंट आपका सिलेबस एक क्वेश्चन जा सकता है, उसके लिए आप पाँच किताब ढूंढना पड़ोगे।
जी।
तो मुझे लगता है कि आप अपने सिलेबस को लेकर और उस सिलेबस के सोर्स को लेकर थोड़ा सा कंसोलिडेट रहिए, तो आप काफ़ी अच्छे से इन डेप्थ से उस सिलेबस को समझ पाओगे। आप फिक्स्ड टॉपिक्स को बनाइए कि इस सिलेबस में इस सब्जेक्ट को लेकर इतने टॉपिक हैं, और जो सबसे इजी अवेलेबल सोर्स है उसको रखिए।
जी। बिल्कुल। जी। अ, सर, इससे पहले भी हमने टॉपर्स के इंटरव्यू लिए, उन्होंने बोला कि कितना भी, कितनी भी किताबें पढ़ लो, कितने भी नोट्स पढ़ लो, लेकिन जब तक आप रिवीजन नहीं करोगे तब तक वो पढ़ा वो सारा कुछ बेकार। तो रिवीजन के लिए आपकी क्या स्ट्रेटजी थी, किस टाइम, कितने टाइम बाद रिवीजन करते थे, या हफ्ते में रहते, मंथली था, कैसे सीन था?
देखो, रिवीजन की मेरी स्ट्रेटेजी ये थी कि मैंने सब्जेक्ट वाइज पढ़ा। मैं ऐसा नहीं है कि हर दिन में दो सब्जेक्ट से ज़्यादा नहीं पढ़ा मैंने, और ये भी नहीं कि पाँच सब्जेक्ट पढ़े हर घंटे घंटे पढ़े।
जी। जी।
हाँ, ये है कि जो फोर्थ पेपर है उसको लेके आपको चलना पड़ता है आरपीएससी के मेंस में, <coughs> वरना वो कहीं ना कहीं पीछे छूट जाता है।
जी। जी।
तो फिर फोर्थ पेपर को आप अलग छोड़ दीजिए, उसे आपको पढ़ना है डेली रूटीन में। बाकी आप एक सब्जेक्ट को उठाइए, या एक या दो सब्जेक्ट को, क्योंकि एक सब्जेक्ट हो सकता है कि आपको बोर कर दे पूरे दिन भर, और उसके टू द पॉइंट खुद से नोट्स बनाइए।
हम्म।
कुछ लोगों को बुक्स में पढ़ना भी पसंद करता है, वो भी एक अच्छी चीज़ है कि आप उसी में राइट डाउन कर लीजिए।
जी।
या आरपीएससी का जो सिलेबस है मुझे लगता है वो काफ़ी शॉर्ट्स है, आप उसको काफ़ी संक्षिप्त कर सकते हो, बहुत बहुत संक्षिप्त कर सकते हो।
हम्म। जी।
तो मुझे लगता है कि रिवीजन के लिए सबसे बेस्ट है, सच सच कहते हैं, इसमें कोई शक वाली बात नहीं। जब तक रिवीजन नहीं करोगे आप उन पॉइंट्स को आप लिख ही नहीं पाओगे, उस नजरिए से नहीं लिख पाओगे।
जी।
तो आप हर एक सब्जेक्ट्स के बिल्कुल संक्षिप्त में नोट्स बनाइए और फिर बहुत काफ़ी तेजी से रिवीजन हो जाएगा वो।
बिल्कुल।
तो आप हर एक सब्जेक्ट को नोट्स बनाओ और उसके बाद में हर एक सब्जेक्ट वाइज रिवीजन करो। मैंने यही स्ट्रेटजी बनाई थी।
जी। अ, इससे पहले भी हमने आपके बड़े भाई का इंटरव्यू लिया था, उन्होंने बताया कि इस एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए निरंतरता बहुत ज़रूरी है, जो मुझे भी एक सही लगा।
जी जी।
लेकिन कहीं ना कहीं, अ, एक कई प्रकार के इस प्रिपरेशन के दौरान बहुत सारे डिस्ट्रैक्शंस आते हैं, जैसे मोबाइल फ़ोन का यूज़ करना और भी तमाम डिस्ट्रैक्शंस हैं, उनको किस प्रकार निजात पाकर इस एग्जाम में क्वालिफाई को अंतिम रूप से कैसे सिलेक्शन पाए?
<coughs> देखिए, मैं इसमें शायद थोड़ा सा अलग नजरिया रखता हूँ इसमें भी।
जी।
मोबाइल ठीक है आप रखिए, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे कि आप मोबाइल से दूर मुझे लगता है कोई रह पाएगा भाई, ठीक है, वो आप कहो कि इसको बैन कर दो तो वो कर सकते हैं एक दो परसेंट लोग, लेकिन 98 परसेंट नहीं कर पाएँगे।
जी। हम्म।
दो परसेंट लोग तो अलग ही हैं, वो कर सकते हैं।
बिल्कुल।
तो उसके लिए सबसे बेस्ट स्ट्रेटजी है कि जैसे आपको पता है कि अब भाई मैं छः घंटे पढ़ने वाला हूँ या पाँच घंटे का मेरा ये स्लॉट है, मैं इसमें पढ़ूँगा, तो आपको उस पाँच घंटे में कम से कम फोन को नहीं देखना है।
जी। हम्म।
हाँ, कोई ऐसा पॉइंट आ गया, ऐसा कोई टॉपिक आ गया जिसको आपको सर्च करना है, गूगल पे सर्च कीजिए आप।
बिल्कुल।
<clears throat> लेकिन ये नहीं है कि आपने व्हाट्सएप खोल लिया, आपने इंस्टा खोल लिया, आपने ट्विटर खोल लिया, आप उस पर सफरिंग कर रहे हो, तो वो गलत हो जाता है। उसके अलावा आप मोबाइल को यूज कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म।
तो मुझे लगता है कि जब आप पढ़ रहे हो एक फिक्स टाइम में, जे दिन के भाई ये तीन घंटे अब पढ़ना है मुझे, उस वक्त फ़ोन मत चलाइए, फिर चला सकते हो। दिन में पाँच छः ऐसे गैप हो सकते हैं जहाँ फ़ोन चलाओ या ना चलाओ।
बिल्कुल। ओके सर कोचिंग आपने ली या फिर बिना विदाउट कोचिंग ये अ, इतने मेंस लेके इतने आपने इंटरव्यू तक पहुँचे तो विदाउट कोचिंग या फिर आपके सिर्फ बड़े भैया के मार्गदर्शन से किया?
देखिए, मेरी कोचिंग मैं कहूँगा कि मेरे बड़े भैया और हमारे मेरे दोस्त हैं विजय थालोड़, वही थे, उन्होंने ही मुझे इस पूरे प्रक्रिया में, हर इसी प्रक्रिया में नहीं, upsc में भी जब मैं कॉलेज में था, मैं कहूँगा कि जब मैंने फर्स्ट ईयर में एडमिशन लिया था, मुझे आज भी याद है मेरे भैया <coughs> एंशिएंट हिस्ट्री की बुक्स लेके आए थे।
हम्म। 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 हम्म।
मुझे राइटर के नाम भी याद नहीं थे, बहुत मोटी बुक थी, ग्यारह सौ पेज बुक थी।
ओ।
तो उन्होंने कहा कि इस बार इसको पढ़, और भैया जब दिल्ली से आते थे महीने भर में तो वो फिर दोबारा दूसरी बुक पकड़ा जाते थे।
हम्म। हम्म।
तो उसी टाइम से मेरे भाई साहब ने ही मुझे हेल्प किया लगातार इस मामले को लेकर। तो हो सकता है कोचिंग आपको हेल्प कर सकती है आपको ये जो चीज़ें हैं उनको सक्षित करने में, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि कंपलसरी नहीं है कि आपको कोचिंग के बिना आपका होगा ही नहीं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
और वैसे भी कोचिंग की लगभग नोट्स आपके अवेलेबल हैं जैसे, तो काफ़ी ईजी है दोनों तरीकों से।
बिल्कुल। ओके सर, इसके अलावा अगर बात करें हम लोग, आपने ये सारी स्ट्रेटजी सब कुछ बताई तो दिया, लेकिन अगर एक इसके प्रिपरेशन के अलावा फैमिली बैकग्राउंड अगर बहुत निम्न स्तर का हो, गरीबी से या मतलब इस तरह से मतलब ग्रामीण एरिया से स्टूडेंट्स आते हैं तो फाइनेंशियली इतने इस प्रिपरेशन के द्वारा स्ट्रांग नहीं होते हैं, तो उन तमाम एस्पिरेंट्स को कैसे क्या बोलना चाहोगे, कैसे मतलब इस बुरे दौर में भी कैसे तैयारी कर सकते हैं?
देखिए, इस ये जो बुरा दौर है, मैं कह रहा ये सुनहरा दौर है।
हम्म।
सबसे सुनहरा दौर उन लोगों के पास है, उन लोगों के लिए है जो इकोनॉमिकली वीक हैं।
बिल्कुल।
क्योंकि आज के पाँच साल पहले कोई ये कहे कि मुझे आज अमेरिका में क्या क्या हुआ मुझे पता करना है, वो नहीं कर सकता था।
हम्म।
वो कहे कि नागालैंड में क्या हुआ था, कैसे हुआ था, मुझे भी पता चाहिए, वो नहीं कर सकता था।
हम्म। हम्म।
लेकिन अब आपके पास बहुत सारे ऐसे कंटेंट राइटर हैं जो फ्री अवेलेबल हैं।
हम्म। बिल्कुल।
आप कोई भी क्रिटिकल इंटरनेशनल टॉपिक हो, पॉलिटी हो, हिस्ट्री हो, ज्योग्राफी हो, इन्वायरमेंट हो, कोई भी इश्यू हो, उसको काफ़ी इजी से, काफ़ी डेप्थ में, काफ़ी इजी तरीके से आप उसको पा सकते हो। तो मुझे लगता है कि उन बच्चों के लिए, और मैं कह रहा हूँ कि भाई हमारे में से हर दूसरा बच्चा वही होगा जो बहुत मध्यम परिवार से होगा या फिर लोअर मध्यम परिवार से होगा।
बिल्कुल।
तो आप प्रयास कीजिए कि आप जो इंटरनेट का जो एक वरदान हमें मिला है उसको वरदान के रूप में यूज करें, अभिशाप के रूप में नहीं। आप हर चीज़ वहाँ अवेलेबल है, आप उसको लगातार चीज़ों को मिनिमाइज करके आप उसको उपयोग करो और उससे काफ़ी हेल्प मिलेगी।
बिल्कुल। बिल्कुल।
ये ही सबसे बड़ा सोर्स है उस बच्चे के लिए जो इकोनॉमिकली वीक है और जो बड़े इंस्टीट्यूट को अफोर्ड नहीं कर सकता, बड़ी सिटी में रहना अफोर्ड नहीं कर सकता, और ऐसी चीज़ों को अफोर्ड नहीं कर सकता जो चीज़ें लोग कहते हैं कि इनके बिना पढ़ाई नहीं हो सकती, लेकिन ये मैं नहीं मानता।
बिल्कुल। अच्छा सर, आपने इंटरनेट की बात की, अगर आ, हर एस्पिरेंट्स के फ़ोन मतलब फ़ोन में यूट्यूब तो होता ही है, तो ऐसे पांच चैनल के नाम बताइए जिस प्रिपरेशन के दौरान बहुत हेल्प की, या फिर एक लाइफ में एक, एक एक्सप्लोजर भी मिला है, या फिर पढ़ाई के वक्त बोर होते थे उस समय, उस समय आप इस ऐसे पांच चैनल को जो कभी कभी देखते थे।
एक मेरे को फर्स्ट नाम याद नहीं आ रहा, <coughs> एक राजपूत राजपूत हैं जो करंट अफेयर्स पे एन पे बनाते हैं, मैंने उनका देखा है कई बार, और ध्रुव राठी का मैंने कई बार देखा है, उनका भी काफ़ी हेल्प, कई कुछ टॉपिक्स को समझने में काफ़ी हेल्प मिली।
हम्म। जी। बिल्कुल।
और कई बार जैसे जो इन डेप्थ वाले हैं, जैसे कि 368 वाला इशू चल रहा था, फिर आर्टिकल 370 को उठाया था, वो इशू चल रहा था, तो विकास दिव्यकृति के कुछ काफ़ी वीडियो आए थे, अभी तो शायद कम आते हैं, तो उनको भी मैंने देखा।
जी। जी।
तो कुछ ये हैं तीन चार जो हैं जो रेगुलरली मैं फॉलो करता हूँ।
जी। ओके सर, अब लास्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। uh, जैसे मेंस की और जो अभी मेंस लिख रहे हैं उन तमाम एस्पिरेंट्स को आप क्या बोलोगे?
मैं कहूँगा कि जोर शोर से लग जाइए, परीक्षा के दिन बहुत कम है, अपने चीज़ों को बिल्कुल short कीजिए, लगातार रिवाइज कीजिए, और सभी को ऑल द बेस्ट, सब सक्सेस हो, यही कामना मेरी।
Okay thank you so much sir time देने के लिए। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपकी और भी क्यूरीज है तो आने वाले नेक्स्ट टॉपर्स के साथ हम लोग आपके क्वेश्चन पूछने की कोशिश करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए take care and bye bye.